चेहरे को खूबसूरत बनाने की, चेहरे के दाग धब्बों को हटाने की, चेहरे पर यदि झाइयाँ, झुर्रियाँ, मेलाज्मा की परेशानी है, pigmentation की परेशानी है, उन सारी चीज़ों को दूर करने की बहुत आसान रेमेडी आज आपके लिए लेकर आई हूँ। अगर मुहासे, एक्ने, फोड़े फुंसी के दाग धब्बे पड़ गए हैं चेहरे पर दोस्तों, तो वो हमारी सुंदरता को कम कर देते हैं। हम तो चाहते हैं हमारा चेहरा गोरा बेदाग हो, हमारी त्वचा टाइट रहे, जल्दी हमारी त्वचा पर ढीलापन ना आए। तो स्किन को टाइट करने के लिए, काले दाग दाग धब्बों को हटाने के लिए दोस्तों सबसे पहले इस्तेमाल किया है आलू का। कच्चा आलू जो होता है बहुत ही फ़ायदेमंद होता है हमारे स्किन के लिए, एक बहुत बेहतरीन ब्यूटी प्रोडक्ट है। साथ ही डालेंगे कुछ बूंदे लेमन जूस की, चार से पाँच ड्रॉप लेमन जूस की, जो कि नेचुरल तरीके से हमारी त्वचा को ब्लीच करेगा नींबू का रस। आलू के रस में जो स्टार्च होता है वो स्किन टाइटनिंग का काम करता है, हमारी स्किन को जल्दी लूज होने नहीं देता, यानी कि लंबे समय तक बुढ़ापा आने नहीं देता है। एक आलू लिया है जिसे मैंने ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लिया है, ये देखिए, ये है हमारा ग्रेटेड पोटैटो आलू। अब आपको निकालना, इसे दबाकर आलू का रस निकाल लीजिए। आप चाहें तो छन्नी से छान लीजिए, हाथों से निचोड़ लीजिए। करीब करीब दो बड़ा चम्मच भरकर आपको यहाँ आलू का रस चाहिए। जो आलू होता है ना दोस्तों, आलू का रस, ये हमारी त्वचा के सारे कालेपन को तेज़ी से हटाने का काम करता है। आलू के रस का जो स्टार्च होता है दोस्तों, रिंकल्स की परेशानी को दूर करता है। तो दो चम्मच आलू का रस में मैं डालूंगी यहाँ पर दो से तीन बूंदें नींबू के रस की। लेमन जूस जो होता है दोस्तों, ये हमारी त्वचा को नेचुरल तरीके से ब्लीच करेगा, रंग को साफ करता है, दाग धब्बों को हल्का करने का काम करता है। उम्र के साथ ही साथ अगर चेहरे पर बहुत ज़्यादा मेलाज्मा या pigmentation हो गया है, उसे आप इस रेमेडी से आसानी से दूर कर सकते हैं। आप कम उम्र के हैं, मुहासे के दाग धब्बे, फोड़े फुंसी के दाग धब्बे पड़ गए हैं, आप आसानी से इस रेमेडी के द्वारा हटा सकते हैं। तो ये जो आलू था जिसका मैंने रस करीब करीब निकाल लिया, उसमें एक चम्मच शक्कर डाला है और इससे करेंगे हम स्क्रब। आप इस आलू के रेशे को लेते जाइए, आप अपने हाथ पैरों पर बढ़िया अच्छा मसाज करिए दोस्तों इससे थोड़ा सा, ताकि आपके हाथ पैरों की जो डेड सेल है वो रिमूव हो सके। आप इसी तरह से आलू के इस रेशे से शक्कर डालकर अपने चेहरे पर भी मसाज करिए ताकि सारे डेड सेल रिमूव हो सकें। शुगर जो होती है, शक्कर मैंने यहाँ पर इसलिए डाला है दोस्तों, शुगर जो है वो भी एक बहुत बेहतरीन ब्यूटी प्रोडक्ट है शक्कर। शुगर में ग्लाइकोलिक एसिड होता है जो हमारे स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। शक्कर के बारीक बारीक से दाने स्क्रब का काम करते हैं, हमारी त्वचा से मृत कोशिकाओं को अलग हटाते हैं। तो करीब करीब तीन चार मिनट स्क्रब करिए, आप चाहें तो थोड़ी देर इसे अपने हाथ पैरों पर लगा रहने दें। हाथ पैरों की स्किन सॉफ्ट होगी, सारा कालापन, सारे मैल गंदगी बिल्कुल ही बाहर आ जाएगी। चलिए तो ये तो हो गया हमारा आलू का रस जिसमें नींबू के कुछ बूंदें डाली हैं। अब झाइयों को दूर करने के लिए या जो काले काले निशान पड़ गए हमारे चेहरे पर, उसे दूर करने के लिए इस आलू के रस में मैंने यहाँ एक चम्मच पेस्ट डाला है। वाइट वाले टूथपेस्ट का इस्तेमाल करना है। किसी भी कंपनी का लीजिए, आपको यहाँ जेल वाला टूथपेस्ट नहीं लेना है। जिस तरह से टूथपेस्ट हमारे दांतों को मोती के जैसा सफ़ेद चमकदार बनाता है, बिल्कुल वैसे ही हमारी त्वचा को साफ करता है। जो निशान है, दाग धब्बे हैं, उसे दूर करता है और आलू के रस नींबू के साथ मिलकर प्राकृतिक तरीके से त्वचा को ब्लीच करके रंग को गोरा करता है। इतना फ़ायदेमंद, इसे बनाकर रखिए। दिन में दो बार इससे चेहरे को साफ करना। एक रुई लीजिए, पूरे चेहरे पर लगाकर कम से कम 10 मिनट तक रखिए। 10 मिनट बाद आप चेहरे को धो लीजिए। इसके अलावा ये तो हो गया मेरा पहला तरीका जिसमें मैंने आलू का रस और टूथपेस्ट का इस्तेमाल किया है। अभी आगे मैं आपको एक पैक बनाना भी बताऊंगी जिसे आपको लगाना है। कभी भी लगाइए, दिन में जब आपके पास टाइम है आप लगाइए। टूथपेस्ट को घुलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। देखिए मैंने उंगली से इस तरह से घोला तो आलू के रस में अच्छी तरह से टूथपेस्ट मिक्स हो चुका है। इसे मैंने थोड़ा ज़्यादा बनाया है, दिन में दो बार आपको इसे लगाना। एक सप्ताह करके देखिए दोस्तों, नेचुरल चीज़ें जो होती हैं हंड्रेड परसेंट वर्क करती हैं, इनका कभी भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। साथ में लेना है दोस्तों आपको यहाँ पर, आप चाहें तो चुटकी भर हल्दी डाल सकते हैं, चुटकी भर डालिए, ज़्यादा हल्दी नहीं डालते हैं हम लोग। खूब ज़्यादा हल्दी डालेंगे ना, क्योंकि किचन वाली हल्दी है तो चेहरे में पीलापन आ जाएगा, फिर पीलापन जल्दी निकलता नहीं है, इसलिए मैंने हल्दी नहीं डाली है। और इसी तरह से मैंने एक आलू के रस में बेसन और हल्दी मिलाकर एक पैक भी बनाया है। इस पैक को बनाने के लिए दो चम्मच बेसन में चुटकी भर हल्दी डाली है और इसे मिक्स करने के लिए मैंने दही डाला है ताकि इसमें स्किन पर मॉइस्चर भी बना रहे। तो आलू का रस से आपको अपने चेहरे को साफ करना है, लगा रहने दीजिए 10 मिनट तक। 10 मिनट के बाद जब चेहरा साफ हो जाए उसके बाद इस पैक को लगाइए आप। बेसन, दही और हल्दी का ये एक ऐसा जादुई पैक है दोस्तों जो कि आपके स्किन पर चमक लेकर आएगा, दाग धब्बों को दूर करेगा, त्वचा पर कसाव लेकर आएगा। तो दिन में एक बार इस पैक को आपको लगाना है जब आपको टाइम है। नहाने से पहले इस पैक को लगा लीजिए, ब्रश से लगाएं, हाथों से लगाएं, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हैं उस तरह से पूरे चेहरे पर लगाइए। देखिए चेहरा कैसा चांद के जैसा खूबसूरत ना हो जाए तब कहिएगा आप मुझे, इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बेसन स्किन को लाइटन और ब्राइटन करता है, दही हमारे स्किन को मॉइस्चराइज करेगा, हल्दी पता है आप सबको एंटीसेप्टिक एंटीबैक्टीरियल गुण होने के कारण हमारे चेहरे पर मुहासे, एक्ने या फोड़े फुंसी के से उत्पन्न होने वाले बैक्टीरिया को खत्म करके इन्हें मुहासों को होने से रोकती है। और इस तरह से आलू के रस में जो मैंने टूथपेस्ट नींबू का रस डाला है, दिन में दो बार चेहरे को साफ करिए, इसे लगा रहने दीजिए टेन मिनट्स तक, फिर चेहरे को धो लीजिए। देखिए पुराने से पुराना मेलाज्मा दूर होगा। मेरा खुद का अनुभव है दोस्तों, मुझे भी बहुत ज़्यादा मेलाज्मा हुआ था मेनोपॉज के बाद, जो अब ठीक हुआ है। अभी भी मैं कई बार ध्यान नहीं रखती हूँ, बहुत ज़्यादा धूप में जाती हूँ या केयर नहीं करती हूँ स्किन की, तो वापस हो जाता है। थोड़ा होता है, इतना भयंकर वाला नहीं होता है। तो रेमेडी को ट्राई ज़रूर करें। मेरे परिवार को वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को दुनिया के किस शहर से बैठकर देख रहे हैं, कमेंट में अपना नाम, अपने शहर का नाम लिखिए, ताकि कल जब अगला वीडियो बनाऊं तो उस वीडियो में आपको thanks बोल सकूं। Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब करें।